पीएम मोदी ने देश को दिया 20 लाग करोड का आर्थिक पैकेज 20 लाग करोड रुपे का ये पैकेज 2020 में देश के विकास यात्रा को आत्म निर्भर भारत अभ्यान को एक नई गती देगा ये पैकेज भारत के जीडीपी का 10 प्रतिशत है अपने संबोधन में पीएम ने कहा कि आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉस सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटीर उद्ध्योग, ग्रिह उद्ध्योग, हमारे लगू मजलो उद्ध्योग, हमारे एमसमी के लिए है जो करोडों लोगों की आजी विका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के लिए हमारे संकल्प का मदबूत आधार है देश के नाम संबोधन में पीएम ने कहा कि लोगडाउन का चौथा चरट, लोगडाउन चार पूरी तरण नए रंग रूप वाला हुगा, नए नियमों वाला हुगा राजियों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके अधार पर लोगडाउन चार से जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मई से पहले दी जाएगी प्ये मोदी ने कहा कि आत्म निर्भर भारत का ये यूग हर भारतवासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन परव भी होगा, अब एक नई प्रान शक्ति, नई संकल्प शक्ति के साथ हमें आगे बढ़ना है आत्म निर्भरता हमें सुखर संतोष देने के साथ सशक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बराने का हमारा दाइत्वन आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पूरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देश्वाशों की प्रार्ण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी यूपी में पहुचे 233 ट्रेनों से 281,000 मजदूर ये बताते हुए अपर मुख्य सचीफ ग्रीहावनी शवस्ती ने बताया कि मुख्यमंद्री योगी आदित तिनात ने कहा है कि मजदूरों की सुविदा का पूरा खयाल रखा जाए उन्होंने कहा कि सीम का आदेश है कि प्रवासी कामगारों श्रमिकों सहीत किसी भी जरूरत मन के पास राशनकार ना होने पर उन्हें खादान उपलब्ध कराया जाए मुक्यमंद्री योगी आदित तिनात ने निर्देश दिया कि क्वारंटाइन शेंटर शेल्टर होम पर मौजद प्रवासी स्रमक्यों के नाम पता टेलिफोन और दक्षता संबंदी वी ब्रड जुटाय जाए उन्हें कहा कि मजदूरों का स्केल मैपिंग का कारे लगतार जारी रखा जाए तकि बाद में उन्हें रोजगार मौहिया कराया जा सके कोरोना संकट के बीच अजीम प्रेम जी उनिवस्टी और सिवल सुसाइटी औरगनाइजिशन के सर्वे में देश में रोजगार के मोर्चे पर चौकाने वाले आकड़े सामने आये हैं लोगडाउन के बीच सर्वे में पता चला है कि दोती हाई से जादा लोगों के पास रोजी रोटी कजरिया खत्म हो गया वहीं जिन लोगों के पास रोजगार बचा है उनकी कमाई में भारी कमी आई है आलम ये है कि आदे से जादा घरों में कुल कमाई से हफ्ते वर का जरूरी समान भी खरीदना मुश्किल हो रहा है शुद्कर्टाओं के मुताबिक लॉक्डाउन के वज़े से न सिर्फ बड़ी कमपनियों में कामकास छप हुआ बलकि उसके सहरे चल रहे स्वारोजगार के तमाम धंदे भी बंद होते जा रहे हैं यह चिंता की बड़ी वज़े है दिल्ली में कोरोना से हुई मौत के आक्रो को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है दिल्ली भारते जनतपाथी बीजेपी के बाद अब दिल्ली नगनिगम ने केजी वाल सरकार पर कोरोना संक्रमड से हुई मौत के आक्रे शिपाने का आरोप लगाया है दिल्ली नगनिगम ने बकायदा आधिकारिक रूप से सूची भी जारी करी एमसीडी ने कोरोना से होने वाले मौतों के आधिकारिक आक्रे जारी किये एमसीडी ने दिल्ली में कोरोना से 340 लोगों की मौत का दावा किया साउथ एमसीडी में 187 और नौर्थ एमसीडी में 135 कोरोना मरीजू की मौत का दावा किया गया है दूसरी और दिल्ले सरकार के मताबिक कोरोना से अब तक 73 लोगों की मौध हुई है